हेलो एवरीवन, ये वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं जो सीएमए इंस्टीट्यूट अपना online mock test paper conduct कर रहा है फॉर दिसंबर 2020 एग्जाम, उसका पेपर 10 का एक पर्टिकुलर सीरीज को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। अब अभी थोड़ा टेक्निकल ग्लिच आ रहा है सीए, सीएमए इंस्टीट्यूट के वेबसाइट में, तो क्वेश्चन नंबर बड़ा रैंडम बेसिस पे आ रहा है। क्वेश्चन नंबर वन सी के बाद फाइव ए, फाइव ए के बाद फोर बी, फिर अचानक से सेवन ए, थोड़ा मिक्स, थोड़ा वियर्ड वे में आ रहा है। बट एनीवेज जो भी आ रहा है हम लोग उसी ऑर्डर में कर रहे हैं। आप पर जो आप लोग अपना ऑनलाइन एग्जाम दे रहे होंगे तो उस टाइम श्योर ये वाला टेक्निकल ग्लिच नहीं रहेगा। चलो एनीवेज हम लोग स्टार्ट करते हैं पेपर 10 का डिस्कशन। अब ये वीडियो एकदम लास्ट तक देखना, जरूर देखना, इससे आपको आइडिया लगेगा किस तरीका से हम लोग एग्जाम में जो ऑनलाइन एग्जाम है उसको किस तरीके से अप्रोच करना है। जो आप लोग का रिटन एग्जाम होता है उसमें थोड़ा अलग अप्रोच चलता है, रीजन बीइंग आपको प्रेजेंटेशन पे भी इक्वल फोकस करना पड़ता है। पर जो आपका ऑनलाइन एग्जाम है जो एमसीक्यू पैटर्न में है तो आपको मेन एक्यूरेसी पे ध्यान देना है as compare to rather than presentation. तो एनीवेज हम लोग स्टार्ट करते हैं वाला पेपर। आ, ये है paper 10 cost and management accounting and financial management का सीएमए इंस्टीट्यूट पेपर 10 का एक पर्टिकुलर सीरीज। I think ये सीरीज 6 है। हम लोग स्टार्ट करते हैं। चलो क्या है जरा फटाफट पढ़ते हैं। आ, पहला क्वेश्चन जैसे आया क्वेश्चन नंबर वन सी है पहला ही क्वेश्चन। तो एनीवेज ये ट्रू फॉल्स है, इवेंचुअली सारा क्वेश्चन कवर हो जाएगा, तो उसको लेके तुम लोग चाप में मत रहो। क्या है ट्रू फॉल्स में? A sequential profit graph is prepared when multiple products are produced. जब एक कंपनी मल्टीपल प्रोडक्ट बनाता है, यानी अगर एक से ज्यादा प्रोडक्ट बनाता है, तो क्वेश्चन उठता है कि एक सिंगल प्रॉफिट ग्राफ से काम चलेगा नहीं चलेगा, सीक्वेंशियल प्रॉफिट ग्राफ लगेगा, एकदम लगेगा। तो इसका आंसर क्या रहेगा? ट्रू। आ, याद करो ये कॉम्पोजिट बीपी में भी हम लोग जाने थे, जब एक से ज्यादा प्रोडक्ट रहता है सबका कंट्रीब्यूशन अलग रहेगा, तो एक, एक सिंगल प्रॉफिट ग्राफ से काम नहीं बनेगा। Next, management accounting is largely based on accuracy rather than estimate. Management accounting का मेन फोकस किस पे है? एक्यूरेट होना पे या एस्टिमेट करने पे? ध्यान देना, टॉप मैनेजमेंट डिसीजन लेता है और डिसीजन कभी साल के एंड में नहीं लिया जाता, हमेशा साल के बिगिनिंग में एस्टिमेट करके लिया जाता है। तो ऑब्वियस सा बात है, management accounting is largely based on accuracy नहीं, it is largely based on estimate. तो ये रहेगा false. Next question number 3, zero based budgeting is more suitable, is more suitably applicable to discretionary cost areas. अब देखो जीरो बेस्ड बजटिंग क्या था, ये हम लोग पढ़े थे कॉस्ट के थ्योरी क्लास में। और जीरो बेस्ड बजटिंग के अंदर में क्या होता था, आ, वैसा बजट जहां पे कोई बेस का जरूरत नहीं पड़ता था, हम लोग नए सिरे से हर साल का बजट का शुरुआत करते हैं।
जनरली एक टिपिकल इंडस्ट्री में जनरली क्या होता है, पास्ट के बेसिस पे फ्यूचर में जो चेंजेस आया उसको बदलाव को मद्देनजर रखते हुए हम लोग अपना बजट बनाते हैं। पर जीरो बेस्ड बजटिंग में ऐसा कुछ नहीं होता। और जीरो बेस्ड बजटिंग में हम लोग अपने डिस्क्रिप्शन पे इस साल किस पे खर्चा करना है किस पे नहीं करना है उसके बेसिस पे अपना बजट बनाते हैं। तो क्वेश्चन उठता है क्या ये अप्लाई करता है डिस्क्रिशनरी कॉस्ट एरियाज में? एकदम। इसका आंसर क्या रहेगा? True. Question 4, the PV ratio increases when the fixed cost of a firm decreases. Uh, ध्यान देना, मेरा पीवी रेशियो का फॉर्मूला होता है कंट्रीब्यूशन बाय सेल। कंट्रीब्यूशन क्या होगा? Selling price minus variable cost. यानी मेरा फिक्स्ड कॉस्ट का पीवी रेशियो के अंदर में कोई रोल ही नहीं है। मेरा पीवी रेशियो कब चेंज होगा? जब आइदर सेलिंग प्राइस या वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट में कोई बदलाव आए। फिक्स्ड कॉस्ट के बदलने पे क्या पीवी रेशियो चेंज होता है? नहीं होता। आंसर है फॉल्स। चलिए ये हो गया क्वेश्चन नंबर 1 का सी, ट्रू फॉल्स था कॉस्ट का। अब आ रहा है 5 का सी, ट्रू फॉल्स है एफएम वाले सेगमेंट का। Wealth maximization goal is only an extension of profit maximization, uh, profit maximization goal of the organization. एकदम करेक्ट। जो मेरा वेल्थ मैक्सिमाइजेशन है वो एक्सटेंशन है प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन का। प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन से काफी वाइडर टर्म है wealth maximization. Next, next, cost of capital is not the minimum required rate of earnings और the cut off rate of capital expenditure. गलत। Cost of capital is the minimum required rate of return, जबकि यहां पे वर्ड ये लोग क्या लिखा है, not the required rate of return. याद करो कैपिटल बजटिंग चैप्टर जो हम लोग पढ़े थे उस टाइम हम लोग डिस्कस भी किए थे कि मेरा कॉस्ट ऑफ कैपिटल हो या minimum required rate of return हो या डिजायर्ड रेट ऑफ रिटर्न हो, ये सब कुछ इंटरचेंजेबली यूज करते थे। तो मेरा cost of capital is the minimum required rate of return, यहां बोला नॉट, तो ये क्या बन गया है, फॉल्स। चलो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Next question, low degree of operating leverage and high degree of financial leverage is not an ideal situation. गलत, ये एक आइडियलिस्टिक सिचुएशन होता है। ऑपरेटिंग लेवरेज कम रहे यानी ऑपरेटिंग फिक्स्ड कॉस्ट कम रहे, अच्छा बात। High degree of financial leverage यानी ज्यादा लोन लेके हम अपना बिजनेस करें तो बढ़िया है ना, किसी और के रुपए पे पैसा कमा, उसको थोड़ा इंटरेस्ट दे और ताकि ट्रेडिंग ऑन इक्विटी का मेरे को बेनिफिट मिले। तो बोलता है कि is not an ideal situation, false, this is an ideal situation. Next, आईआरआर इंडिकेट्स, याद करो आईआरआर वो रेट था जिस रेट पे मेरा PV of cash inflow PV of cash outflow बराबर रहता था, यानी एनपीवी जीरो रहता था। IRR indicates the discounting rate at which NPV zero, absolutely true, correct एकदम। चलो नेक्स्ट, अब हमारा क्वेश्चन वन ए आ गया जो objective type MCQ based question है। क्या लिखा हुआ है? A budget that gives a summary of all functional budget, आगे हम पढ़ेगा ही नहीं, जो summary of all functional budget बताए उसको हम लोग मास्टर बजट बोलते हैं। Next, uh, when there are no opening or closing stock, profit under marginal costing will be equal to profit under absorption costing. Uh, याद करना जब रिकंसिलेशन पढ़े थे, reconciliation of profit as per absorption as per marginal, तो बताया था रिकंसिलेशन का एकमात्र कारण होता है ओपनिंग और क्लोजिंग स्टॉक। कारण क्या, एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग में फिक्स्ड कॉस्ट वेरिएबल कॉस्ट दोनों आता है, जबकि मार्जिनल कॉस्टिंग में ओनली वेरिएबल कॉस्ट आता है। तो स्टॉक का वैल्यूएशन दोनों में अलग हो जाता है, पर अगर स्टॉक ही नहीं है तो भैया दोनों का प्रॉफिट सेम रहेगा। तो यहाँ पे क्या होगा, is equal to absorption costing. Next, break even point can be reduced. Break even point कब रिड्यूस होगा? जब हम जल्दी कमाने लगे। जल्दी कब कमाएगा? अपने आप पहले सोचो, either selling price per unit बढ़ा दे, या वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट गिरा दे, या फिक्स्ड कॉस्ट कम हो जाए। तो आइदर इंक्रीजिंग सेलिंग प्राइस एकदम करेक्ट, रिड्यूसिंग वेरिएबल कॉस्ट भी करेक्ट, रिड्यूसिंग फिक्स्ड कॉस्ट भी करेक्ट। आंसर क्या रहेगा? All of the above. Next, one of the following is not within the scope of management accounting. इनमें से कौन सा मैनेजमेंट अकाउंटिंग के स्कोप क्या है, बियॉन्ड के बियॉन्ड है, not within the scope. Formulation of policy, policy बनाना उसका स्कोप है। Planning and coordinating the activities of enterprise भी उसका काम है। डिसीजन मेकिंग तो एकदम उसका काम है। क्लासिफिकेशन एंड कलेक्शन ये मैनेजमेंट का नहीं, एक क्लर्क का काम है। <coughs> तो आंसर क्या रहेगा? बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन पांच। क्वेश्चन पांच में क्या है? AB company budget for fixed overhead of rupees चौबीस हजार and production of forty eight hundred units. अच्छा जी, तो स्टैंडर्ड में इन्होंने फिक्स्ड ओवरहेड सोचा चौबीस हजार रुपया और कितना प्रोडक्शन या आउटपुट सोचा फोर्टी एट हंड्रेड यूनिट्स। एक्चुअल में फोर्टी टू हंड्रेड यूनिट्स बनाया। <clears throat> और फिक्स्ड ओवरहेड एक्चुअल में बाईस हजार रुपया लगा। The fixed overhead volume variance will be, याद होगा फिक्स्ड ओवरहेड कॉस्ट वेरिएंस का फॉर्मूला था standard cost for actual output minus actual cost. हमारे वॉल्यूम वेरिएंस का फॉर्मूला था standard cost for actual output minus standard cost. Standard cost for actual output कैसे मिलेगा? चौबीस हजार था फोर्टी एट हंड्रेड यूनिट के लिए, तो एक्चुअल आउटपुट फोर्टी टू हंड्रेड के लिए क्या लगेगा? तो आप लोग देखना, चौबीस हजार था फोर्टी एट हंड्रेड यूनिट के लिए, तो एक्चुअल आउटपुट फोर्टी टू हंड्रेड के लिए क्या लगेगा? माइनस करना है स्टैंडर्ड कॉस्ट, वो कितना है ट्वेंटी फोर थाउजेंड। सो अगर आप लोग कैलकुलेट करेंगे जाएगा तीन हजार माइनस यानी एडवर्स। ये एक पहला तरीका। या दूसरा तरीका देखो क्या है, चौबीस हजार यूनिट शुरू में सोचे, सॉरी चौबीस हजार रुपया लगेगा, फोर्टी एट हंड्रेड यूनिट बनाएंगे, यानी पर यूनिट कितना रिकवर करेंगे, चौबीस हजार बाय अड़तालीस सौ पांच रुपया पर यूनिट। ठीक, पर साल के में पता चला यार फोर्टी एट हंड्रेड की जगह हम खाली फोर्टी टू हंड्रेड यूनिट बनाया, यानी छह सौ यूनिट कम बनाया, तो रिकवर भी कम करेगा, कितना, छह सौ इंटू पांच, तीन हजार रुपया कम रिकवर करेगा, जो खराब है तो तीन हजार एडवर्स। एक और तरीका था। नेक्स्ट हमारा पार्ट सिक्स क्या बोलता है, which one of the following does not describe a transfer pricing method. याद करो ट्रांसफर प्राइसिंग का बहुत सारा मेथड था, क्या क्या था? नेगोशिएटेड ट्रांसफर प्राइसिंग एकदम मेथड था, मार्केट प्राइस भी था, fixed cost based transfer pricing नहीं होता था, तो आंसर रहेगा सी। टोटल कॉस्ट होता था, वेरिएबल कॉस्ट होता था, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट होता था, पर फिक्स्ड कॉस्ट बेस्ड नहीं होता था। चलो ये हमारा काम हुआ। अब हम लोग आ रहे हैं हमारा प्रैक्टिकल वाले पार्ट में, क्या है पढ़ते हैं। चलो हमारा ये क्वेश्चन है मार्जिनल कॉस्टिंग का। पेपर टेन में मार्जिनल कॉस्टिंग बड़ा इंपॉर्टेंट है, चलो पढ़े। Teflon Limited, a manufacturing company, provides you the following details for year 2018। क्या क्या दिया है? सेल वैल्यू दिया है, लेस एक्सपेंसेस दिया हुआ है इतना, ब्रैकेट में बोलते हैं इसमें फिक्स्ड कॉस्ट है आठ लाख, यानी बाकी वेरिएबल कॉस्ट है। The manager believe that an increase of rupees four lakh in advertisement will increase sales substantially. बोलता है फिक्स्ड कॉस्ट जो चार लाख रुपए ये और बढ़ना चाहिए तो इससे सेल्स बढ़ेगा, ठीक है। His plan was approved by chairman of the board, plan approve हो गया। अब on the basis of above information मुझे कुछ कुछ आंसर देना है। चलो जरूर आंसर देंगे, पर पहले हम लोग एक इनकम स्टेटमेंट बनाते हैं पास में।
Rupee rupee per unit. Sale value देखो दिया हुआ है सोलह लाख, जब कितना यूनिट्स हो रहा है सोलह हजार, यानी पर यूनिट सौ रुपया, माइनस करेंगे वेरिएबल कॉस्ट। अब सत्रह लाख साठ हजार में से आठ लाख फिक्स कॉस्ट है, यानी बाकी वेरिएबल कॉस्ट होगा, तो सत्रह साठ में से आठ लाख हटा, कितना बचेगा नौ लाख साठ हजार। आ, मेरे को क्या मिलेगा कंट्रीब्यूशन छह लाख चालीस हजार। ये पर यूनिट कितना बन जाएगा साठ, ये पर यूनिट कितना बन जाएगा चालीस। डन। माइनस करना है फिक्स कॉस्ट। मेरा फिक्स कॉस्ट आठ लाख है, पर ध्यान देना मैनेजर को लगता है चार लाख का और एडवर्टीजमेंट बढ़ जाए तो मजा आ जाए, और चेयरमैन बोला हाँ बढ़ा दे, यानी अब मेरा फिक्स कॉस्ट आठ लाख नहीं रहा, आठ प्लस चार बारह लाख हो गया है, तो मेरा प्रॉफिट लॉस में आ गया है पांच लाख साठ हजार। कोई चाहे तो पर यूनिट यहां निकाले, अदरवाइज जरूरत नहीं होता, फिक्स कॉस्ट में पर यूनिट का जरूरत नहीं होता। डन। चलो मेरा इनकम स्टेटमेंट कंप्लीट। अब निकालने क्या बोला है मुझे देखना है। आ, क्या निकालने बोला है, ब्रेक इवन सेल्स। अब यूनिट में निकालना है या वैल्यू में नहीं बताया, पर देख भाई ऑप्शन सब यूनिट्स में, मतलब यूनिट में निकालना है। बीपी यूनिट्स में निकालना है, फॉर्मूला क्या, fix cost divided by contribution per unit. मेरा फिक्स कॉस्ट कितना है जरा देखो, मेरा फिक्स कॉस्ट कितना है बारह लाख, कंट्रीब्यूशन कितना है चालीस, तो बारह लाख बाय चालीस कितना बन जाएगा, बारह लाख बाय चालीस कितना बन जाएगा तीस हजार यूनिट। आंसर क्या बनेगा ए। बड़ा इजी था। चलो आ, ये सेम क्वेश्चन है, वापस पढ़ने मत बैठ जाना, बस खाली पार्ट टू पढ़ो। क्या लिखा है, what additional sales will be required to offset the increase in advertisement outlay. आ, मेरा एडिशनल एडवर्टीजमेंट का खर्चा कितना लग रहा था, चार लाख रुपया। बोलते हैं मेरे को और एडिशनल कितना सेल करना पड़ेगा इस चार लाख रुपए के एडवर्टीजमेंट को पूरा कंपेंसेट करने के लिए, यानी मुझे कितने रुपए को कंपेंसेट करना है, कितना एक्स्ट्रा फिक्स्ड कॉस्ट को कंपेंसेट करना है, चार लाख डिवाइडेड बाय मेरा कंट्रीब्यूशन पर यूनिट कितना आता था, मेरा कंट्रीब्यूशन पर यूनिट कितना आता था चालीस रुपया। तो मुझे चार लाख रुपए को रिकवर करना है, किससे रिकवर करना है, चालीस रुपया से, यानी कितना यूनिट बेचना पड़ेगा, देखो चार लाख डिवाइड बाय चालीस रुपया कितना आएगा, दस हजार यूनिट्स।
अच्छा जी, पर ये तो वैल्यू में है, यानी दस हजार यूनिट बेचना है एट द रेट सौ रुपया करके, यानी कितना रुपए को बेचना होगा, दस लाख रुपया। बड़ा इजी पार्ट था ये। चलो part three, what would be the selling price per unit if the break even point is brought down to बीस हजार यूनिट। बोलता है नया सेलिंग प्राइस बता अगर बीपी बीस हजार यूनिट बनाना है, बीपी बीस हजार यूनिट बनाना है, फॉर्मूला होता है fixed cost by contribution per unit. BP चाहिए बीस हजार यूनिट, मेरा फिक्स्ड कॉस्ट कितना है बारह लाख, कंट्रीब्यूशन पर यूनिट क्या होता है selling price per unit minus variable cost per unit. तो एक काम करते हैं, नया सेलिंग प्राइस चाहिए पर मेरा वेरिएबल कॉस्ट तो वही रहेगा जो था साठ, साठ था ना, चेक कर ले, यस साठ था, इज इक्वल टू बारह लाख डिवाइडेड बाय बीस हजार। अगर आपको कैलकुलेट करो सेलिंग प्राइस पर यूनिट, ये कितना बन जाएगा एक सौ बीस। सो आंसर क्या हो गया एक सौ बीस। बड़ा इजी था। चलो आ, इसी के साथ हमारा वो क्वेश्चन होता है कंप्लीट। अब हम लोग आए हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू का पार्ट बी में क्या है जरा देखते हैं। Arcelor Limited has furnished the following relevant information for two years. Exact ये सेम इस टाइप का क्वेश्चन हम लोग के बुक में था जो हम लोग किए थे। एनीवेज वापस डिस्कस करते हैं। uh, पहला साल का सेल वैल्यू दिया हुआ है, PV ratio margin of safety दिया हुआ है। दो हज़ार उन्नीस का सेल वैल्यू निकालना है, PV ratio margin of safety दिया हुआ है। और नीचे क्या बोला है, there has been substantial savings in the fixed cost in the year दो हज़ार उन्नीस due to restructuring process. यानी मेरा जितना दो हज़ार अठारह में फिक्स्ड कॉस्ट लगा था दो हज़ार उन्नीस में फिक्स्ड कॉस्ट उससे थोड़ा कम लगा है, ठीक है। The company could maintain the sales quantity level of दो हज़ार अठारह इन दो हज़ार उन्नीस, पर सेल क्वांटिटी ये सेम मेंटेन कर लिया। कैसे? By reducing selling price, selling price कम करके, बस काम खत्म। अब मुझे कैलकुलेट क्या करना है, दो हज़ार उन्नीस में सेल वैल्यू क्या होगा, कैसे मिलेगा? देखो एक बड़ा इंपॉर्टेंट बात, फिक्स्ड कॉस्ट यहां पे जितना भी था इधर बोला कम हुआ, सेलिंग प्राइस पर यूनिट यहां पे जितना भी था यहां बोलता है कम हुआ।
मेरा वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट के बारे में कुछ नहीं बोला, मतलब जितना यहां था वही सेम रहेगा, क्योंकि मेरा variable cost per unit same रहता है unless otherwise mention in the problem. कितना जो क्वांटिटी बेचे वो यहां जितना था एग्जैक्ट इतना है। तो एक बात सोचो, मेरा variable cost per unit same है, मेरा क्वांटिटी सेम है, और दोनों को मल्टीप्लाई कर दे तो टोटल वेरिएबल कॉस्ट आएगा, वो क्या रहेगा, सेम। यानी अगर मेरे को इस साल का वेरिएबल कॉस्ट मिल जाए तो अगले साल का वेरिएबल कॉस्ट भी सेम रहेगा। तो एक काम करें, 2018 का वेरिएबल कॉस्ट निकाले, कैसे आएगा, कैसे आएगा जरा देखें। मेरा पीवी रेशियो 50% है, याद करो रिलेशनशिप नंबर 1, अगर पीवी रेशियो 50% है मतलब वेरिएबल कॉस्ट भी 50% होगा। तो भैया सेल वैल्यू 9,30,000 है, उसका 50% वेरिएबल कॉस्ट होगा, मतलब कितना होगा मेरा वेरिएबल कॉस्ट, कितना होगा 9,30,000 का 50% कितना आएगा, 4,65,000। पहला साल मेरा वेरिएबल कॉस्ट आया 465। अब अगले साल भी रहेगा सेम। अब अगले साल पीवी रेशियो अगर 38% है, यानी मेरा वेरिएबल कॉस्ट 100 माइनस 38, 62% होगा। और अगर वेरिएबल कॉस्ट 62% होगा, जो किसके बराबर होगा, इसके, तो मुझे सेल वैल्यू मिल जाएगा। तो भाई 62% ऑफ सेल अगर 465 है तो सेल वैल्यू कितना आएगा, 465 डिवाइडेड बाय 62%, अगर हम लोग कैलकुलेट करें जाएगा 7.5 लाख। सेल वैल्यू आएगा 7.5 लाख। तो सेल फॉर 2019 कितना आएगा, 7.5 लाख। काम हो गया। आ, अगला पेज में सेम क्वेश्चन चल रहा है, बस कौन सा पार्ट 2 पढ़ो। आ, ब्रेक इवन सेल्स निकालना है 2019 में। चलो ठीक है, निकाले। कैसे मिलेगा? मार्जिन ऑफ सेफ्टी दिया है 22%, आपको याद होगा एक रिलेशनशिप जाने थे। मार्जिन ऑफ सेफ्टी और ब्रेक इवन सेल्स मिला के होता है 100%। अगर मार्जिन ऑफ सेफ्टी है 22% मतलब ब्रेक इवन पॉइंट क्या होगा, 100 माइनस 22 कितना बनेगा, 78% ऑफ सेल। और जरा देखना सेल वैल्यू है 7.5 लाख, तो भाई ब्रेक इवन पॉइंट क्या बन जाएगा, 78% ऑफ 7.5 लाख। अगर आप लोग कैलकुलेट करके देखें यह आ जाएगा five lakh fifty, five lakh eighty five thousand. यह है बीपी, तो बीपी आ गया 585।
आंसर आया सी। डन। सेम क्वेश्चन है, वापस पढ़ने मत बैठना, पार्ट थ्री पढ़ना। फिक्स्ड कॉस्ट 2019 में क्या है? अब देखो ये तो बड़ा आसान है, बीपी आया हुआ है और बीपी का फॉर्मूला आप लोगों को पता है क्या होता था। बीपी का फॉर्मूला होता था fixed cost by PV ratio. BP है 585, फिक्स्ड कॉस्ट मुझे निकालना है और पीवी रेशियो जरा देखो 2019 में था 38%, वैल्यू पुट कर दो, फिक्स्ड कॉस्ट क्या बन जाएगा 5,85,000 का 38%, कितना आएगा triple two three double zero, triple two three double zero, triple two three double zero. Done, very easy. चलो हमारा ये क्वेश्चन भी हो गया। नेक्स्ट हम लोग आ रहे हैं क्वेश्चन नंबर थ्री का पार्ट ए में, आ, जो है पूरा स्टैंडर्ड कॉस्टिंग। चलो पढ़ते हैं। वेल, सेम क्वेश्चन हमारा किया हुआ है सेम नंबर के साथ। K limited, a manufacturing company operating standard costing, produces a product Chemco by blending two basic raw material. The following standard have been set up for raw material, material A और बी। याद होगा आप लोग इस टाइप का क्वेश्चन करते थे। स्टैंडर्ड मिक्स 40 और 60%, स्टैंडर्ड रेट दिया हुआ है। आ, मेरा स्टैंडर्ड लॉस यानी मेरा नॉर्मल लॉस होने वाला है 10%। और ड्यूरिंग द मंथ एक्चुअल में बनाया 182 केजी और एक्चुअल में कितना क्वांटिटी किस रेट पे लगा दिया हुआ है। मुझे कैलकुलेट क्या करना है, cost variance, price variance, usage या quantity variance and that's it. यानी इन शॉर्ट मुझे मिक्स यील्ड नहीं निकालना है, यानी लास्ट वाला कॉलम नहीं बनाएंगे, एकदम लॉलीपॉप क्वेश्चन है। पास में बनाते हैं कॉस्ट कार्ड। सबसे पहले स्टैंडर्ड क्वांटिटी, फिर मुझे चाहिए for actual output standard rate, मेरे को मिलेगा standard cost, actual quantity, actual rate, मुझे मिलेगा एक्चुअल कॉस्ट। दो रॉ मटेरियल है ए और बी, ठीक। क्या बोलता है 40 और 60% लगेगा, यानी अगर 100 जा रहा है रॉ मटेरियल तो ए का लगेगा 40, बी का लगेगा 60, मिला के 100, ठीक है। बोलता है स्टैंडर्ड में लॉस 10% हो जाएगा, भाई 100 का 10% लॉस हो जाएगा, यानी आउटपुट कितना आना चाहिए 90। बड़ा इजी है, यानी 90 को पाने के लिए 40 और 60 चाहिए, पर भाई मेरे को स्टैंडर्ड क्वांटिटी चाहिए होता है फॉर एक्चुअल आउटपुट। एक्चुअल में देखो कितना आउटपुट बनाया 182, यानी 40 चाहिए होता है 90 के लिए तो 182 के लिए क्या लगेगा? ये आएगा 80.89। 60 चाहिए होता है 90 के लिए तो 182 के लिए क्या लगेगा? आ, ये आएगा 121.33। मेन बस ये कैलकुलेशन करना था, ठीक। स्टैंडर्ड रेट दिया हुआ है 20 और 30, स्टैंडर्ड रेट दिया हुआ है 20 और 30, लिख देते हैं 20 और 30, जाएगा one six one seven point eight, जाएगा three six three nine point nine, ये मिलाकर कितना बन जाएगा five two five seven point seven. चलो डन। नेक्स्ट मुझे चाहिए एक्चुअल क्वांटिटी, एक्चुअल रेट जो दिया है नब्बे एक सौ दस अठारह थर्टी फोर, नब्बे एक सौ दस अठारह थर्टी फोर, ये बनेगा वन सिक्स टू जीरो, ये बनेगा थ्री सेवन फोर जीरो, ये मिलाकर आएगा फाइव थ्री सिक्स जीरो और ये है दो सौ। चलो मेरा कॉस्ट कार्ड हो गया, यानी कुछ नहीं करना। ये तीन कॉलम आया स्टैंडर्ड, ये तीन आया एक्चुअल। आ, इसके बेसिस पे मुझे निकालना है तीन variance, cost, quantity and rate, that's it. चलो बड़ा आसान क्वेश्चन हो गया अब तो। चलो मेरा पहला निकालना है मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस। एक काम करते हैं ना, यहाँ प्रेजेंटेशन तो करना नहीं है, कॉस्ट वेरिएंस एक साथ निकाल लेते हैं। Standard cost, standard cost minus actual cost, ये कितना आएगा five two five seven point seven minus five three six zero. अगर आप लोग कैलकुलेट करेंगे जाएगा एक सौ दो पॉइंट तीन, एक सौ दो पॉइंट, अच्छा ये माइनस में आया है, ध्यान देना, यानी एडवर्स, तो एक सौ दो पॉइंट तीन एडवर्स। अब एक सौ दो पॉइंट तीन तो नहीं है पर एक सौ दो पॉइंट दो दो एडवर्स है, तो इसी को टिक मारेंगे। डन। अब अगला मुझे कैलकुलेट करना है मटेरियल रेट वेरिएंस।
चलो अगला है मेरा मटेरियल रेट वेरिएंस। फॉर्मूला क्या होगा? Standard rate minus actual rate into actual quantity. A और बी का निकाल लो। स्टैंडर्ड रेट है 20, हम सीधा कैलकुलेटर में कैलकुलेट कर रहे हैं, 20 माइनस 18 यानी 2 इंटू 90 180 प्लस में आया फेवरेबल बी का। तीस माइनस थर्टी फोर माइनस चार इंटू एक सौ दस माइनस चार सौ चालीस, यानी दोनों मिलाकर कितना आएगा? माइनस दो सौ साठ, यानी दो सौ साठ एडवर्स। तो मेरा रेट वेरिएंस आएगा 260 adverse. Where is rate variance? Price या रेट वेरिएंस 260 एडवर्स। चलो हो गया। अब अगला निकालना है क्वांटिटी वेरिएंस। अब देखो क्वांटिटी वेरिएंस निकालते हैं, क्वांटिटी या यूसेज वेरिएंस जो मन चाहे बोलना। क्या होगा? Standard quantity minus actual quantity into standard rate. अब ए और बी का वैल्यूज पुट करना आंसर आएगा, पर हम ऐसा नहीं करेगा। एक सिंपल बात सोचो ना यार, मेरा कॉस्ट वेरिएंस में क्वांटिटी वेरिएंस रेट वेरिएंस मिला के होता है। रेट वेरिएंस माइनस दो सौ साठ है और ये माइनस एक सौ दो है, तो क्वांटिटी वेरिएंस क्या होगा? इन दोनों का डिफरेंस जो कितना आएगा? अप्रोक्सीमेटली 157.7, और ये प्लस होगा तभी तो दोनों जोड़ के बनेगा। तो हम सीधा लिखते हैं यूसेज वेरिएंस 157.7, ये रहा। तो देखो ये फायदा है ऑनलाइन एग्जाम का। प्रेजेंटेशन अगर पूरा होता आपको पूरा बैठ बैठ के फॉर्मूला लिखना पड़ता, वैल्यू पुट करके दिखाना पड़ता, पर कॉस्ट आया, रेट आया, क्वांटिटी आ गया, या क्वांटिटी रेट निकालो कॉस्ट आ गया। तीसरा वेरिएंस क्यों, किस चीज के लिए निकाल के दिखाना है उसको। डन। चलो आ, अब हम लोग का ये क्या आ गया है, मैच द फॉलोइंग। बड़ा हौच-पौच करके ये तुम लोग का पेपर साइट में आया है। एनीवेज क्या लिखा हुआ है? एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग। याद करो जो हम लोग पढ़े थे difference between absorption costing marginal costing, तो हम बताया था एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग में फिक्स्ड कॉस्ट वेरिएबल कॉस्ट दोनों आता है, जबकि मार्जिनल कॉस्टिंग में खाली वेरिएबल कॉस्ट आता है। तो इन्वेंट्री वैल्यूएशन के लिए एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग में फिक्स्ड एंड वेरिएबल कॉस्ट दोनों कंसिडर किया जाएगा। आंसर रहेगा डी।
चलो। मैनेजमेंट अकाउंटिंग मैच द फॉलोइंग में तो निकल गया, अब बचा तीन। Management accounting is concerned with accounting information which is useful to management. Absolutely correct. At which total revenue is equal to total cost, ये तो ब्रेक इवन पॉइंट है। Is frequently used in conjunction with establishing bid price, ये लर्निंग का होगा। आ, तीसरा है ब्रेक इवन पॉइंट, देखो ये दो ऑप्शन निकल गया था। बीपी के at which total revenue is equal to total cost, I am sure जो भी फोर्थ वाला क्वेश्चन रहेगा उसका आंसर ये रहेगा। हम बिना पढ़े उसको टिक मार देगा। लर्निंग कर्व, ये तीनों ऑप्शन निकल गया था, आंसर रहेगा सी। तो थोड़ा स्मार्टली करो ना तो देखो बड़ा इजीली ये सारा का सारा चीज आराम से मैनेज हो सकता है। चलो नेक्स्ट, चलो ये क्वेश्चन है हमारा फिक्स्ड ओवरहेड कॉस्ट वेरिएंस का, आ, रहीम एंड सन्स लिमिटेड का है। आ, बजट और एक्चुअल दिया हुआ है, फिक्स्ड ओवरहेड इतना सोचे इतना लगा, प्रोडक्शन इतना यूनिट सोचे इतना लगा, standard time per unit actual hour, ये हम हमेशा बोला था, इसको काट देना। आ, कौन सा वेरिएंस निकालना है? Fixed overhead cost variance, fixed overhead expenditure variance, fixed overhead volume variance, and बस इतना ही निकालना है। चलो ठीक है, आ, बहुत ही लॉलीपॉप क्वेश्चन है। आ, याद करो फिक्स्ड ओवरहेड का कोई भी वेरिएंस आएगा तो सबसे पहले मुझे कैलकुलेट करना है standard cost for actual output कितना। शुरू में दस हजार रुपया सोचे दो हजार यूनिट के लिए, यानी पर यूनिट पांच रिकवर करेंगे। एक्चुअल में बनाए इक्कीस सौ, यानी कितना रिकवर करेंगे? पांच रुपया पर यूनिट करके इक्कीस सौ यूनिट में कितना रिकवर करेंगे? दस हजार पांच सौ। करेक्ट। आ, कितना रिकवर करेंगे? दस हजार पांच सौ। अब ये मिल गया ना, यकीन मानो बाकी तीनों वेरिएंस मिल जाएगा इजीली। आ, मेरा पहला है fixed overhead cost variance. Formula क्या होता है? Standard cost for actual output minus actual cost. Standard cost for actual output है दस हजार पांच सौ माइनस एक्चुअल कॉस्ट लगा है बारह हजार, जया पंद्रह सौ माइनस में मतलब एडवर्स। अब इसका निकलेगा दो पार्ट, आ, एक को बोलेंगे वॉल्यूम वेरिएंस, एक को बोलेंगे एक्सपेंडिचर वेरिएंस। वॉल्यूम वेरिएंस में सेम फॉर्मूला रहेगा, बस माइनस एक्चुअल की जगह स्टैंडर्ड कॉस्ट।
तो भाई दस हजार पांच सौ था, स्टैंडर्ड कॉस्ट कितना था दस हजार, ये पांच सौ प्लस में आया मतलब फेवरेबल। <clears throat> अगला एक्सपेंडिचर वेरिएंस, एक्सपेंडिचर वेरिएंस बड़ा इजी होता है। एक्सपेंडिचर वेरिएंस क्या रहता है, क्या सोचे क्या हो गया, क्या खर्चा सोचे क्या लगा, दस हजार सोचे बारह हजार लगा, यह माइनस में मतलब एडवर्स। एक बार क्रॉस चेक कर लो, पांच सौ फेवरेबल दो हजार एडवर्स मिला के पंद्रह सौ एडवर्स, तीनों पार्ट हो गया, बड़ा इजी था। अगर इसको आपको कंसेप्चुअली समझना है तो एक और तरीका है। आ, शुरू में सोचे दस हजार रुपया दो हजार यूनिट के लिए, मतलब पर यूनिट पांच रुपया करके रिकवर करना है। इक्कीस सौ में कितना रिकवर किए दस हजार पांच सौ, पर भाई खर्चा लग गया बारह हजार, तो पंद्रह सौ ज्यादा लगाना, तो पंद्रह सौ एडवर्स। वॉल्यूम वेरिएंस पांच रुपया करके रिकवर करना था, अब दो हजार की जगह इक्कीस सौ बेचे, वॉल्यूम सौ यूनिट ज्यादा, तो सौ इंटू पांच पांच सौ रुपया ज्यादा रिकवर किए, जो अच्छा बात है, पांच सौ रुपया ज्यादा रिकवर किए। एंड एक्सपेंडिचर वेरिएंस कितना सोचे दस, क्या लगा बारह, दो हजार ज्यादा एडवर्स। डन। चलो करते हैं पंद्रह सौ एडवर्स, पांच सौ फेवरेबल, दो हजार एडवर्स। कॉस्ट वेरिएंस पंद्रह सौ एडवर्स, एक्सपेंडिचर वेरिएंस दो हजार एडवर्स एंड वॉल्यूम वेरिएंस पांच सौ फेवरेबल। बहुत इजी है, बहुत इजी है। अब यहाँ पे कुछ थ्योरी है, significance of management accounting, zero based budgeting, ये सब, लिमिटेशन ऑफ यूनिफॉर्म कॉस्टिंग, ये आप लोग एनीवेज कर सकते हैं, थ्योरी क्लास में हम लोग का डिस्कस किया हुआ है। डन। चलो कॉस्ट वाला सेगमेंट खत्म हुआ, अब हम लोग आते हैं एफएम वाले सेगमेंट में। चलो मेरा पहला क्या है, आ, पहला हमारा है एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस। देखिए क्या है, of the product of which two ratios is the ROI composed. ROI मतलब रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, आरओआई मतलब रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। फॉर्मूला क्या है, कितना ऑपरेटिंग प्रॉफिट कमाए डिवाइडेड बाय टोटल कितना इन्वेस्ट करके, टोटल कितना इन्वेस्ट करके, टोटल कैपिटल कितना इन्वेस्ट करके इंटू हंड्रेड, करेक्ट। आपको याद होगा हम लोग फिर इसको डिवाइड करेंगे सेल से, इंटू करेंगे सेल से, तो मेरा ड्यू पॉइंट एनालिसिस बन जाएगा, जिसके बेसिस पे आंसर आएगा ऑप्शन डी। चलो next, a firm determine the shareholders wealth by taking, हम आगे पढ़ेगा ही नहीं। एक शेयर होल्डर का वेल्थ हमेशा एक कंपनी का प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है वेल्थ मैक्सिमाइजेशन। वेल्थ मैक्सिमाइजेशन मतलब क्या, जो शेयर होल्डर का जो इक्विटी शेयर्स का मार्केट प्राइस है उसको मैक्सिमम करना। तो वेल्थ कैसे कैलकुलेट किया जाएगा, market price per share of the firm से।
Next, capital budgeting technique which consider the time value of money is based on cash flow, accounting profit, interest rate, last dividend paid. याद होगा पूरे कैपिटल बजटिंग के अंदर में कैश इनफ्लो कैश आउटफ्लो देखते थे, तो आंसर क्या रहेगा? Cash flows of the organisation. Debt financing is the cheaper source of finance. Debt यानी लोन से पैसा लेना चीपर सोर्स क्यों है? याद करो जब केडी कैलकुलेट करते थे फॉर्मूला होता था interest into one minus tax rate by net proceed into सौ, यानी जितना इंटरेस्ट देंगे उससे प्रॉफिट कम हो जाएगा, प्रॉफिट कम होने पे टैक्स बचेगा, तो भैया टैक्स डिडक्टिबिलिटी ऑफ इंटरेस्ट की वजह से ये चीपर सोर्स है। Next, what should be the optimum dividend pay out ratio? Dividend policy chapter का है, जब आर है बारह परसेंट, के है दस परसेंट। आर मतलब क्या, बिजनेस कितना देता है बारह, के मतलब क्या, मेरा चाहत कितना है दस। सोचो अपने आप, मेरे को चाहिए दस पर बिजनेस दे रहा है बारह परसेंट, यानी बिजनेस फैंटास्टिक है। और अगर बिजनेस फैंटास्टिक है तो आप लोग बिजनेस से रुपया निकालना थोड़ी चाहेंगे, बिजनेस में रुपया रखना चाहेंगे। तो अगर बिजनेस में रुपया रखना चाहेंगे तो जब डिविडेंड देगा ना, तुम लोग बोलेगा मत दो मत दो, आप अच्छा कमा रहे हैं, आप अपने पास रखो। तो optimum dividend pay out ratio क्या होना चाहिए? जीरो। डिविडेंड कुछ मत दो। Next, the term float is used in, आपको याद होगा float and playing with the float, ये एक टॉपिक हम लोग पढ़े थे किस चैप्टर के अंदर में? Cash management. वाह, यहां बोला कौन से चैप्टर में टॉपिक पढ़े उतना बता दो, कैश मैनेजमेंट। सो नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारा है match the following, defensive interval ratio. अब देखो ये एक टिपिकल रेशियो है जिसका प्रैक्टिकल तो नहीं बनता पर थ्योरेटिकली आ सकता है। अगर मान लो तुम लोगों को नहीं आता, ऑप्शन पढ़ के समझ में आएगा। डिफेंसिव इंटरवल एक रेशियो का बात कर रहा है, एक्सपोर्टर अपने राइट टू रिसीवेबल को रिलिंक्विश कर रहा है फॉर इमीडिएट कैश पेमेंट, ये तो एक तरह का फैक्टरिंग हो गया। दो control limit for managing balances, ये याद करो मिलर और मॉडल में पढ़ते थे। आ, एक ऐसा ग्राफ बनाते थे, लोअर मैक्सिमम रिटर्न पॉइंट इस टाइप का। Risk return trade off, risk return इसका इस रेशियो के साथ लेना देना नहीं है। Liquidity of firm in relation to its ability to meet daily operating expenditure, obvious बात आंसर डी बन गया। ठीक, next, capital asset pricing model CAPM, याद करो सीएपीएम uh, किसका दिया हुआ था? विलियम शार्प, uh, जिसके बेसिस पे जिन्होंने कहा एक आदमी का रिटर्न किस पे डिपेंड करता है, कितना रिस्क वो लेता है, और रिस्क को क्लासिफाई किया सिस्टमैटिक अनसिस्टमैटिक, तो जितना रिस्क लेगा उतना रिटर्न मिलेगा। तो सीएपीएम बताया risk return trade off. Next, factoring या फॉरफिटिंग, करेक्ट, फैक्टरिंग इंडिया में होता है, फॉरफिटिंग इंपोर्ट एक्सपोर्ट में होता है, uh, जहां पे एक आदमी को जो डेटर से पैसा मिलने वाला है उसको सेल कर देता है फैक्टर को इमीडिएट कैश पेमेंट पाने के लिए।
नेक्स्ट, मिलर और मॉडल के अंदर में दो कंट्रोल लिमिट था, जैसा ग्राफ में हम लोग डिस्कस किए थे। चलो बड़ा इजी था, हो गया। नेक्स्ट हमारा है एक कैश फ्लो स्टेटमेंट, पढ़ लेते क्या है। आ, क्या निकालना है, net cash flow from operating activity, अगला फाइनेंसिंग एक्टिविटी, अगला इन्वेस्टिंग। चलो ठीक है, अब देखो कितना फायदा होता है फेयर में नहीं होके ऑनलाइन का। हम एक काम करते हैं, तीन हेडिंग बनाते हैं, operating activity, investing activity, financing activity. आ, वैसे तो आप लोग ये अकाउंट्स में पढ़े हुए हैं, तो इसीलिए हम लोग एफ एम में भी फंड फ्लो डिस्कस किए थे और उस टाइम बोला था कैश फ्लो में आप लोग अकाउंट में पढ़े, वही सेम है। तो एनीवेज ये अभी हम लोग देख भी लेते हैं क्या होगा इसके अंदर में। आ, पहला देखो क्या लिखा हुआ है, नेट प्रॉफिट 35,500। नेट प्रॉफिट का मतलब क्या, ई ए टी दिया हुआ है 35,500। पर हम लोग शुरू करते हैं ई बी टी से, तो 35,500 है, इसमें ऐड कर देंगे प्रोविजन फॉर टैक्स, मुझे मिल जाएगा ई बी टी। तो 35,500 प्लस साढ़े सात हजार जाएगा 43,000, ठीक है। और dividend including interim dividend paid, अब जब डिविडेंड पे कर रहे हैं किसको पे कर रहे होंगे, जिससे पैसा लिए हैं, इक्विटी शेयर या प्रेफरेंस शेयर, तो जिससे फाइनेंस की उसको पेमेंट करना है डिविडेंड 10,000, तो फाइनेंसिंग एक्टिविटी माइनस 10,000। नेक्स्ट, इनकम टैक्स पेड 6,300, इनकम टैक्स पेड हम लोग ऑपरेटिंग में लास्ट में माइनस में दिखाते हैं, पर यहाँ पे क्या लास्ट या क्या फर्स्ट, इवेंचुअली माइनस करना है कर दो। Loss on sale of asset 60, अब लॉस ऑन सेल मेरे पीएल में आ जाता है जिससे प्रॉफिट कम हो जाता है, पर उसको वापस से बढ़ाना है तो एड बैक करेंगे 60। Book value of asset sold 250, 250 था बुक वैल्यू, लॉस था 60, 250 की चीज को 60 के लॉस में बेची यानी 190 रुपया मिला है बेच के, कहां जाएगा इन्वेस्टिंग एक्टिविटी के कैश इनफ्लो में। Next, depreciation charge to PL, operating में एड बैक करना है। Profit on sale of investment है 150, अब प्रॉफिट इसके अंदर में जुड़ा हुआ है उसको हटाना है तो माइनस करेंगे 150। वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट सोल्ड 40,650, अब इन्वेस्टमेंट बेचे हैं तो भैया पैसा मिलेगा, चालीस हजार साठ छह सौ पचास के इन्वेस्टमेंट को बेचे एट अ प्रॉफिट ऑफ 150, यानी बेच के क्या मिला, 40,650 प्लस 150, 40,800 मिला। बड़ा इजी है, सोचो। वही अगर फेयर होता तो हमको फॉर्मेट बनाना पड़ता, यहाँ खाली नंबर्स देख रहे हैं। इंटरेस्ट एक्सपेंस ड्यू हुआ था 15,000, एड बैक कर दे।
पर इंटरेस्ट पे किए हैं 15,780, तो इंटरेस्ट किसको पे करेंगे? जिससे लोन फाइनेंस किए थे या डेट लिए थे उनको, तो फाइनेंसिंग का पार्ट बन गया। Uh, increase in working capital excluding cash and bank balance 84,100। Increase in working capital हम लोग ऑपरेटिंग से लेस करते हैं, इंक्रीज डिक्रीज होता उसको ऐड करते हैं। परचेज किए फिक्स एसेट 840, तो भैया पैसा जाएगा इन्वेस्टिंग एक्टिविटी 840, opening cash closing cash balance का कोई काम नहीं। चलो ऐड कर दो, मेरा ये क्वेश्चन होता है खत्म। कितना लॉलीपॉप चीज था सोचो। 43,000 माइनस 6,300 प्लस 60 प्लस 30,000 माइनस 150 प्लस 15,000 माइनस 84,100, आ, ये आने वाला है माइनस 2490, ये आएगा 40,150, और ये तो ऐसे ही आएगा माइनस 25780, करेक्ट। एक भैया क्रॉस चेक करना है तो कर लो, ये तीनों को ऐड करके देख लो क्या हुआ। नेट में मेरा कैश इनफ्लो आया है 11,880 का, ओपनिंग बैलेंस को ऐड करके देख लो, मैच हुआ, एकदम हो गया, यानी मेरा सही चला सब कुछ। ऑपरेटिंग में क्या आया माइनस 2490, सॉरी ये फाइनेंसिंग एक्टिविटी है। फाइनेंसिंग में क्या है माइनस 25780, ऑपरेटिंग में कितना है माइनस 2490, ऑपरेटिंग हो गया, फाइनेंस हो गया। आ, इन्वेस्टिंग में आएगा 40,150, 40,150, डन। चलो इसी के साथ हमारा एक क्वेश्चन कंप्लीट। नेक्स्ट हमारा question six B, Britannia limited is presently having credit sale of 12 lakh. Exact ये सेम क्वेश्चन सेम नंबर के साथ हमारा ऑलरेडी किया हुआ है मैनेजमेंट ऑफ रिसीवेबल्स चैप्टर में। यहाँ पे एग्जिस्टिंग में दिया हुआ है कुछ कुछ बात, 1/10 नेट 45, एवरेज कलेक्शन पीरियड 30 डेज है, करंट बैड डेट है 1.5%, सेल बढ़ाने के लिए ये 2/10 नेट 45 कर रहा है, सेल 1/3 बढ़ जाएगा यानी 12 लाख का 1/3, तीन लाख, सॉरी चार लाख बढ़ के 16 लाख हो जाएगा। बैड डेट पहले 1.5% था अब 2 हो जाएगा, कलेक्शन पीरियड 30 था 20 हो जाएगा, कंट्रीब्यूशन टू सेल्स है 22%, मतलब वेरिएबल कॉस्ट क्या आएगा सौ माइनस बाईस seventy eight percent. Opportunity cost है पंद्रह परसेंट प्री टैक्स। कितने लोग कैश डिस्काउंट ले रहे हैं? पचास परसेंट, अस्सी परसेंट। टैक्स रेट तीस परसेंट है, एज्यूम कर तीन सौ साठ दिन। और कुछ कुछ आंसर्स करना है। चलो एक काम करते हैं ना, आ, जैसा मुझे टेबल बनाना है वैसा बना लेते हैं प्रेजेंट एंड प्रपोज्ड के साथ। आ, ये same question exact same number के साथ हमारा ऑलरेडी किया हुआ है। सेल एग्जिस्टिंग में था बारह लाख, पर प्रपोज में ये वन थर्ड बढ़ जाएगा, मतलब हो जाएगा सोलह लाख। चलो माइनस वेरिएबल कॉस्ट, कंट्रीब्यूशन है बाईस परसेंट, मतलब वेरिएबल कॉस्ट है सेवेंटी एट परसेंट ऑफ सेल। तो बारह लाख का सेवेंटी एट परसेंट कैलकुलेट करो, ये आएगा nine lakh thirty six thousand. सोलह लाख का सेवेंटी एट परसेंट कैलकुलेट करो, ये आएगा twelve lakh forty eight thousand. Contribution two sixty four, three fifty two. Fix cost कुछ नहीं है, मतलब ये बन जाएगा ग्रॉस प्रॉफिट। अब इसके बाद मुझे माइनस करना है चार चीज। पहला है bad debt. Bad debt existing में है वन पॉइंट फाइव एंड प्रपोज्ड के अंदर में हो जाएगा ये बैड डेट दो परसेंट। चलो माइनस करते हैं बैड डेट। One point five percent, बारह लाख का वन पॉइंट फाइव परसेंट कितना आएगा? अट्ठारह हजार। दो परसेंट, सोलह लाख का दो परसेंट कितना आएगा? बत्तीस हजार। डन। चलो अगला मेरे को माइनस करना है कैश डिस्काउंट। पहला बात, कैश डिस्काउंट कितने लोग लिए हैं जरा देखो। कैश डिस्काउंट पचास परसेंट और अस्सी परसेंट लोग ही कैश डिस्काउंट लिया, और वो भी परसेंटेज क्या था जरा देखना, एग्जिस्टिंग वाले में था वन परसेंट और यहां पे है दो परसेंट। चलो ठीक है, तो पहला बात बारह लाख का पचास परसेंट कैश डिस्काउंट लिया मतलब छह लाख, और उनको भी वन परसेंट मिला है, यानी कितना मिला है छह हजार रुपया। दूसरे वाले में सोलह लाख का अस्सी परसेंट वाले लोग लिए, सोलह लाख अस्सी परसेंट कितना आता है बारह लाख अस्सी हजार, उसमें दो परसेंट करके कैश डिस्काउंट मिला, यानी कितना आएगा पच्चीस हजार छह सौ।
डन। माइनस करना है मेरे को अगला कलेक्शन कॉस्ट जो नहीं है, आखिरी माइनस करना है अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। <clears throat> आ, मेरा अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कितना है भैया? बोलता है पहले में एवरेज में थर्टी डेज में पैसा मिलता है, बाद में एवरेज में पैसा मिल रहा है बीस दिनों में। इंटरेस्ट रेट कितना है? पंद्रह परसेंट प्री टैक्स, तो टैक्स के पहले लेना है। अब ध्यान देना अपॉर्चुनिटी कॉस्ट जब कैलकुलेट करेंगे दो अप्रोच, सेल और कॉस्ट, पर ध्यान देना इंडिया है, इंडिया किस पे लगाएंगे? कॉस्ट पे। तो ये कैसे कैलकुलेशन होगा? नौ लाख छत्तीस हजार या है प्रिंसिपल इंटू इंटरेस्ट रेट, कितने दिनों के लिए? तीस दिनों के लिए। यहाँ पे twelve lakh forty eight thousand, पंद्रह परसेंट है, आ, कितने दिनों के लिए? बीस दिनों के लिए। अगर हम लोग कैलकुलेट करें तो देखना ये आ जाएगा ग्यारह हजार सात सौ, ये आ जाएगा दस हजार चार सौ। आ, ये मुझे मिलेगा ईबीटी। अगर आप लोग कैलकुलेट करके देखेंगे ये आ जाएगा आ, दो अट्ठाईस तीन सौ, ये आएगा two lakh eighty four thousand. सिस इस कंपनी के अंदर में टैक्स दिया हुआ है तीस परसेंट, तो माइनस करो तीस परसेंट। अब मेरे को मिलेगा नेट प्रॉफिट या फिर ईएटी, जो आप लोग कैलकुलेट करके देखना कितना आ जाएगा, one fifty nine eight one zero, one ninety eight eight hundred. Done. चलो ये हो गया पूरा। अब हम लोग को करना है चार पार्ट, तीन चार पार्ट जो भी है, ऑलरेडी आंसर सब है, सब वैल्यू बस पुट करना है। पहला कैश डिस्काउंट प्रपोज पॉलिसी में, प्रपोज पॉलिसी में कैश डिस्काउंट कितना है? पच्चीस हजार छह सौ। आंसर क्या है? पच्चीस हजार छह सौ। Next, opportunity cost of investment in proposed policy. अब देखो इस, इस पार्ट में एक लोचा है। अपॉर्चुनिटी कॉस्ट प्रपोज पॉलिसी में आ रहा है दस हजार चार सौ, पर अगर आप लोग देखेंगे ना तो दस हजार चार सौ बोल के कोई नंबर आपको मिलेगा ही नहीं।
अब ध्यान होगा अपॉर्चुनिटी कॉस्ट पंद्रह परसेंट प्री टैक्स था। अब ऑप्शन देने के समय लोग पता है क्या किया, दस हजार चार सौ के लोग पोस्ट टैक्स में ऑप्शन दिए, यानी तीस परसेंट हटा के अगर तुम लोग देखेगा जाएगा सेवन टू एट जीरो, तो आंसर बनेगा सेवन टू एट जीरो। तो देखो ये एक टिपिकल चीज है जो आपको थोड़ा सा ध्यान देना है कि अगर बाई चांस आंसर मैच नहीं किया, प्री टैक्स दिया हुआ था, तो शायद ये लोग पोस्ट टैक्स में आंसर निकाला है, तो पोस्ट टैक्स में कर देना तीस परसेंट हटा के। Next, what would be the net benefit और net cost if the proposed credit policy is accepted instead of present policy. अगर हम लोग प्रेजेंट की जगह प्रपोज्ड पॉलिसी को एक्सेप्ट कर रहे हैं तो मेरा नेट बेनिफिट या नेट कॉस्ट कितना आएगा? चलो भैया देखिए कितना आएगा। पहले बेनिफिट आता था इतना, अब आएगा इतना, यानी मेरा कितना रुपया बढ़ जाएगा। कैलकुलेट करें, one ninety eight eight hundred minus one fifty nine eight one zero, ये आएगा थ्री एट नाइन नाइन जीरो। नीचे चले, ये आंसर आएगा three eight nine nine zero, option A. Done, चलो डन, हमारा क्वेश्चन सिक्स कंप्लीट। अब हम लोग आ गए इस पेपर का आखिरी क्वेश्चन के अंदर में। क्या लिखा है जरा देखिए। आ, ये क्वेश्चन लेवरेज का है, एग्जैक्ट सेम कोई ऐसा क्वेश्चन सेम नंबर के साथ हमारा किया हुआ है, आप लोगों को याद होगा शायद। ये क्वेश्चन देखिए, ध्यान आ गया होगा। एक बैलेंस शीट बनाकर दिया है। आ, ये बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड में इक्विटी शेयर कैपिटल दिया हुआ है दस करोड़ रुपीस टेन ईच का, यानी एक करोड़ शेयर है दस रुपए का। रिजर्व एंड सरप्लस है दो का, पंद्रह परसेंट डिबेंचर दिया है ट्वेंटी, ये क्या निकालने में काम आएगा इंटरेस्ट, बीस का पंद्रह परसेंट तीन। Current liability, fixed asset, current asset total दिया हुआ है। नेक्स्ट, चार इंफॉर्मेशन दिया है, फिक्स्ड कॉस्ट दिया हुआ है आठ करोड़ एक्सक्लूडिंग इंटरेस्ट। मेरा वेरिएबल ऑपरेटिंग कॉस्ट रेशियो मतलब मेरा वेरिएबल कॉस्ट दिया हुआ है सिक्सटी फाइव परसेंट, कुछ ना बोले हमेशा और सेल का। मेरा टोटल असेट टर्नओवर दिया है टू पॉइंट फाइव, आपको याद होगा टोटल असेट टर्नओवर, ये दुनिया में कोई भी टर्नओवर रेशियो फॉर्मूला है तो टर्नओवर रेशियो है, फॉर्मूला क्या होता है, टर्नओवर डिवाइड बाय वो, टर्नओवर मतलब sale divided by total asset, tax rate दिया है। तो भैया मेरा पहला काम क्या है, इनकम स्टेटमेंट बनाना, फिर कैलकुलेट क्या करना है, ऑपरेटिंग लेवरेज, अगला फाइनेंस फाइनेंशियल लेवरेज, अगला कंबाइंड लेवरेज, और बस इतना ही। तो बड़ा इजी क्वेश्चन है, अगर मेरा इनकम स्टेटमेंट बन गया मेरा काम हो गया। चलो एक काम करते हैं, जरा इनकम स्टेटमेंट बनाते हैं। यहाँ पर Sale minus variable cost मुझे क्या मिलेगा? कंट्रीब्यूशन माइनस फिक्स्ड कॉस्ट मुझे क्या मिलेगा? ईबीआईटी माइनस इंटरेस्ट मुझे क्या मिलेगा? ईबीटी माइनस टैक्स मुझे क्या मिलेगा? ईएटी। सेल वैल्यू कैसे आएगा? इधर से आएगा। टोटल असेट का वैल्यू देखो कितना दिया हुआ है, टोटल असेट का वैल्यू दिया हुआ है चालीस। टोटल असेट को चालीस लिखो, सेल क्या मिलेगा? चालीस इंटू टू पॉइंट फाइव, ये कितना आ जाएगा? हंड्रेड। मेरा वेरिएबल कॉस्ट कितना है? सिक्सटी फाइव परसेंट ऑफ सेल, तो हंड्रेड का सिक्सटी फाइव परसेंट कितना बन जाएगा? Sixty five. कंट्रीब्यूशन थर्टी फाइव। मेरा फिक्स्ड कॉस्ट कितना है? आठ, यानी ईबीआईटी आया सत्ताईस। इंटरेस्ट किसको देंगे? जिससे लोन लिए बीस का पंद्रह परसेंट कितना आएगा? तीन, ईबीटी आया सत्ताईस माइनस तीन चौबीस। टैक्स देना है चालीस परसेंट, तो चौबीस का चालीस परसेंट दे नाइन पॉइंट सिक्स, ये कितना बन जाएगा? Fourteen point four. Done. Doll DFL DCL निकालना है, मिल जाएगा। सोचो कितना इजीली हम लोग का ऑनलाइन एग्जाम में फटाफट कर सकते हैं। डॉल किसकी वजह से आएगा? फिक्स्ड कॉस्ट की वजह से। फॉर्मूला क्या बनेगा? फिक्स्ड कॉस्ट के ऊपर contribution by EBIT, contribution by EBIT thirty five by twenty seven. आप लोग कैलकुलेट कर लो कितना आएगा ये, one point two nine six DFL. DFL किसकी वजह से आएगा? इंटरेस्ट के से फॉर्मूला ईबीआईटी बाई ईबीटी सत्ताईस बाई चौबीस कितना बन जाएगा ये? One point one two five. DCL DOL into DFL या contribution by EBT thirty five divided by twenty four, ये बन जाएगा वन पॉइंट फोर फाइव एट। बस ऑप्शन देखो, टिक मार दो। डॉल का वन पॉइंट टू नाइन सिक्स कहाँ है भैया? ये रहा। डीएफएल है one point one two five and one point four five eight है। डीएफएल वन पॉइंट वन टू फाइव ये रहा। डीसीएल है वन पॉइंट फोर फाइव एट ये रहा। डन। चलो हमारा आखिरी क्वेश्चन, उसी के साथ ये पेपर होता है कंप्लीट। सो मुझे लगता है एक घंटे के आसपास हमारा हो जाएगा, एक्सेप्ट थ्योरी। ध्यान देना, एक्सेप्ट थ्योरी 76 मार्क हम लोग एक घंटे में कवर किए हैं। 24 नंबर का थ्योरी के लिए आपको दो घंटा मिलता है आराम से बैठ के लिखना। और एग्जाम में तो एनीवेज चॉइस रहेगा, एग्जाम में तो एनीवेज 24 नंबर का चॉइस में छोड़ छोड़ सकता है तुम लोग, तो तुम लोग का डेढ़ घंटे में या दो से सवा दो घंटे में एक डिसेंट स्पीड के साथ, अच्छा रिवीजन के साथ पेपर कंप्लीट हो जाएगा। चलो एनीवेज चलो हाँ, वेल देखिए समझ में आ रहा है कॉस्ट ऑफ कैपिटल चैप्टर का है। The following is the capital structure of Tumbum limited. क्या क्या दिया हुआ है? बुक वैल्यू, मार्केट वैल्यू दिया हुआ है। इक्विटी शेयर 80 लाख, मार्केट वैल्यू इतना। प्रेफरेंस शेयर्स का वैल्यू दिया हुआ है एट द रेट 100 रुपये ईच। अच्छा, एक एक लाइन नीचे खिसक गया। 11% डिबेंचर्स ये रहा, रिटेन अर्निंग्स ये रहा, और ये है टोटल। ठीक है, क्या बोला है? The current market price of company's equity share is rupees 200। Current market price दिया है मतलब पी जीरो आज का प्राइस। फॉर द लास्ट ईयर पिछले साल the company had paid dividend at 25%। पिछले साल डिविडेंड दिया, जो पिछले साल दिया मतलब वो डी जीरो है। 25% दिया है, फेस वैल्यू है 100, यानी डी जीरो क्या आएगा 100 का 25%, 25 रुपये। पर यार मेरे को पिछले साल का डिविडेंड नहीं, मेरे को तो अगले साल का चाहिए। और ग्रोथ रेट दिया है 5%, माना अगले साल क्या देंगे 25 रुपया पिछले साल था, अगले साल क्या देंगे 25 में 5% जोड़ के कितना आएगा 26.25। यह आया डी वन, यह आया पी जीरो, ये है जी। डन। कॉर्पोरेट टैक्स रेट दिया हुआ है 30%, ये केडी निकालने में काम आएगा। शेयर होल्डर का पर्सनल टैक्स रेट दिया है 20%, ये केआरई निकालने में काम आएगा। अब मुझे आंसर देना है क्या क्या, पढ़ लेते हैं। Cost of equity KE, cost of preference and cost of debt KB and KD, WACC on the basis of market value weight, and that's it. और कुछ नहीं निकालना। चलो ठीक है, चलो जरा के निकालते हैं पहले, साइड में निकालते हैं के। फॉर्मूला क्या है, D one upon P zero plus G. और मेरा D one twenty six point two five divided by P zero वो है 200, ग्रोथ रेट वो है 5%, 5% माने पाँच बाई सौ पॉइंट जीरो फाइव। अगर आप लोग कैलकुलेट करेंगे तो ये वैल्यू आने वाला है परसेंटेज के लिए two hundred, eighteen point one two five percent. चलो ये आ गया के ई, डन। अगला मुझे निकालना है KP and KD. Preference shares का 9% दिया हुआ है, ये नहीं बताया रिडीमेबल है या इररिडीमेबल, तो हम लोग मानेंगे इररिडीमेबल, तो बस। और फ्लोटेशन कॉस्ट भी नहीं है, मतलब केपी 9% ही रह जाएगा। केडी है 11% पर ये टैक्स बचाएगा, into one minus tax rate 30%, ये बन जाएगा 7.7%। 9 एंड 7.7, आंसर आया नौ एंड सेवन पॉइंट सेवन। अब सोचिए ऑप्शन इतना घटिया घटिया दिया है ना, देख के आदमी समझ जाएगा। अब 18.125 ऑलरेडी के है तो ये दोनों पॉसिबल नहीं है, ऐसे ही गया। और केपी में जब क्लियर कट नौ दिया हुआ है तो ऐसे टिक मार दो उसको। लास्ट में निकालना है वैक यूजिंग मार्केट वैल्यू। अब ये एक पार्ट में आपके सीएमए इंस्टीट्यूट ने एक लोचा कर दिया। हम पहले बताएंगे सीएमए इंस्टीट्यूट ने क्या किया, फिर हम बताएंगे आइडियलिस्टिकली क्या होना चाहिए। देखो मार्केट वैल्यू वेट और यहां पे है रिटेन्ड अर्निंग्स, ठीक। याद होगा मार्केट वैल्यू वेट्स अगर रहता था तो इक्विटी के मार्केट वैल्यू को हम लोग इक्विटी शेयर रिटेन्ड अर्निंग्स में बांटते थे बुक वैल्यू के रेशियो में, यानी आठ और चार का रेशियो मतलब टू टू वन के रेशियो में बांटना चाहिए था। तो मेरे को चारों वैल्यू मिलता, चारों वेट निकालते। इक्विटी का कॉस्ट निकाले थे, केपी केडी निकाले थे, केआरई क्या होता, KE into one minus share holder का पर्सनल टैक्स रेट जो आना चाहिए था 14.5%। पर अनफॉर्चुनेटली आपके सीएमए इंस्टीट्यूट ने जब ये क्वेश्चन का सोल्यूशन किया तो ऐसा नहीं किया। उन्होंने क्या किया, बस इसी का वेट निकाला, इन्हीं तीनों को कॉस्ट लेके डब्ल्यूएसीसी निकाला, जो आइडियलिस्टिकली गलत है। आ, इससे रिलेटेड मेरा डिस्कशन भी हुआ था आ, एक सीएमए इंस्टीट्यूट में। मेरे एक, आ, मेरे एक फ्रेंड है जो पेपर और भी इवैल्यूएट करते हैं, तो इस मॉक टेस्ट के अंदर में इसका एक सोल्यूशन आपका गलत किया हुआ है। तो क्या सोल्यूशन किया हम आपको एक बार वो बता देता है, ताकि एटलीस्ट आप लोगों को पता चले इस इन्होंने किस बेसिस पे आंसर निकाला, क्या होना चाहिए हम बताया। पर इन्होंने क्या किया, एक करोड़ साठ लाख बाई ढाई करोड़, जीरो पॉइंट सिक्स फोर, चौबीस डिवाइड बाई ढाई करोड़ point zero nine six, zero point two six four. Equity का कॉस्ट लिया eighteen point one two five, KP का लिया नाइन, के डी का लिया सेवन पॉइंट सेवन। ठीक, वेट आया हुआ है, कॉस्ट आया हुआ है, मल्टीप्लाई करते ही डब्ल्यू एस सी मिल जाएगा। मल्टीप्लाई करके यहाँ पे निकाला 11.6, ये निकाला गया है 0.86, ये निकाला गया है 0.03। इसके बेसिस पे आ रहा है अप्रॉक्स 14.49। और अगर आप लोग देखोगे तो जो तीसरा वाला पार्ट है उसमें एक ऑप्शन है 14.49 जिसको इन्होंने टिक मारा है। अब देखो एग्जाम के अंदर में होपफुली लोग करेक्ट करके दें, पर मान लो एग्जाम के अंदर में ऐसा लोचा रहे, बाई चांस तुम लोग ऑप्शन मैच ना करे तो अनफॉर्चुनेटली चाहते हुए भी गलत करना पड़ेगा। तो उस टाइम जो हम लोग का सही वाला अप्रोच है वो भूल जाना, जैसे भी हम जस्ट करके दिखाया वैसे करना और टिक मार के छोड़ देना। डन। चलो इसी के साथ हमारा ये सीरीज होता है कंप्लीट। और भी पेपर हम लोग डिस्कस करेंगे। ऑब्जेक्टिव क्या था? फास्ट फटाफट कैलकुलेशन बिना प्रेजेंटेशन पर फुल एक्यूरेसी के साथ कैसे सॉल्व किया जाए, ये हम लोग ने डिटेल में डिस्कस किया हर एक क्वेश्चन। चलो थैंक यू सो मच।